सोशल मीडिया पर इस अफ़वाह को तेज़ी से फैलाया जा रहा है कि बॉलीवुड अभिनेत्री उर्मिला मातोंडकर के पति पाकिस्तानी मूल के बिज़नेसमैन हैं। शुक्रवार को congress पार्टी से लोकसभा का टिकट फाइनल होने के बाद उर्मिला के खिलाफ इस अफ़वाह को दक्षिणपंथी रुझानों वाले फेसबुक और whatsapp ग्रुप्स में बहुत तेज़ी से फैलाया गया है। इन ग्रुप्स में उर्मिला और उनके पति की तस्वीर के साथ ये संदेश शेयर किया जा रहा है कि कम ही लोग जानते होंगे कि उर्मिला ने एक pakistani से निकाह किया है। अधिकांश ग्रुप्स में उर्मिला मातोंडकर के खिलाफ बिल्कुल एक जैसे संदेश लिखा गया है, जिसे देखकर लगता है कि लोगों ने ये संदेश कहीं से कॉपी किया है। ये जानकारी सार्वजनिक रूप से उपलब्ध है कि एक्ट्रेस उर्मिला मातोंडकर के पति mohasin akhtar mir भारत प्रशासित कश्मीर से वास्ता रखते हैं, पाकिस्तान से नहीं। उर्मिला मातोंडकर से 9 साल छोटे मोहसिन एक बिज़नेस करने वाले कश्मीरी परिवार से आते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार मोहसिन के परिवार का कशीदाकारी का काम है, लेकिन वो 21 साल की उम्र में मुंबई चले गए थे और मॉडलिंग इंडस्ट्री में अपने करियर की शुरुआत की थी। साल 2007 में मिस्टर इंडिया प्रतियोगिता में भी मोहसिन ने हिस्सा लिया था। इसके अलावा साल 2009 में आई Bollywood film luck by chance में भी mohsin akhtar mir का एक छोटा सा रोल था। बताया जाता है कि साल 2014 में फैशन डिजाइनर मनीष मल्होत्रा की भतीजी की शादी में उर्मिला और मोहसिन की पहली मुलाकात हुई थी। 3 मार्च 2016 को उर्मिला और मोहसिन ने एक बिल्कुल सादे समारोह में चुनिंदा लोगों की मौजूदगी में शादी की थी। उर्मिला के पति mohsin akhtar ने इस बात की पुष्टि की है कि शादी के बाद उर्मिला मातोंडकर ने ना तो धर्म बदला और ना ही अपना नाम। उर्मिला के बारे में ये अफवाह भी पहले फैल चुकी है कि वो आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत की भतीजी हैं। उन्होंने इस बात का भी खंडन किया था। congress पार्टी ने उर्मिला मातोंडकर के उत्तरी मुंबई लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने की आधिकारिक घोषणा कर दी है। दो दिन पहले ही उर्मिला मातोंडकर congress में शामिल हुई थी। उन्होंने congress अध्यक्ष rahul gandhi की मौजूदगी में पार्टी की सदस्यता ली थी। congress पार्टी से जुड़ने के उर्मिला के फैसले के बाद भी कुछ लोगों ने उनके काम और उनके चरित्र पर सवाल उठाए थे। उनके बारे में अफवाहें फैलाने की कोशिश की गई थी।